जी हाँ साथियों, वे लाखों कच्चे कर्मचारियों को लेके बहुत बड़ी खबर लेके आए हाँ। वह पूरे भारत के अंदर जितने भी कच्चे कर्मचारी हैं उनको जो है पंद्रह हज़ार रुपये जो है फ्री में देने का काम कराया जाओगा। ELI Scheme जो है भारत सरकार के द्वारा निकाली गई है। ये क्या है, कैसे इसका फार्म भरा, किस किस को ये जो है पैसे मिलेंगे। तीन हज़ार रुपये और एक्स्ट्रा दो साल तक देने का काम इसके अंदर प्रावधान रखा गया कि कराया जाओगा। तो इसके तहत जो लाखों कच्चे कर्मचारी हैं उनको जो है इसका फ़ायदा होगा। आप साथियों ने दिखाई दिया सारी इन्फॉर्मेशन। तो सबसे पहले तो ये लेटर ही देख लीजिए साथियों, इसके तहत मैं आपको भाई थोड़ा सा इसके बारे में जो है जानकारी दे दूं। उसके बाद में आप साथियों को और जो आगे जो लेटर आए हैं उनके बारे में भी जानकारी देवांगे कि किस प्रकार से जो है क्या ये Scheme है, कौन-कौन इसके लिए एलिजिबल है। तो सबसे पहले तो ये लेटर देख लीजिए साथियों, चार बारह दो हज़ार चौबीस की डेट का जो है जारी करने का काम कराया गया है। कर्मचारी भविष्य निधि EPFO के द्वारा जो है जारी किया गया है। इसके अंदर साफ-साफ लिखा गया भाई एम्प्लॉयर को जो बेनिफिट दिया जाओगा EPFO के तहत, इसके लिए जो इन्होंने बताया कि अपने यूएन को एक्टिवेशन करना है, Bank Account वगैरह को जो है अपने आधार से लिंक करवाना है। ELI Scheme जिसकी एक्सटेंशन कर दी वह पंद्रह बारह दो हज़ार चौबीस लग, यानी कि वह जो भी साथी अभी एक अप्रैल एक अप्रैल 2024 के बाद में कहीं पे भी ज्वाइन होया भाई, चाहे कोई प्राइवेट कंपनी हो या कोई किसी भी प्रकार की कंपनी हो भाई, जितने भी ठेकेदार हैं भाई, एक चार दो हज़ार चौबीस के बाद में जितने भी कर्मचारी इसके अंदर ज्वाइन हुए हैं भाई, उनका EPF Account Number जो जनरेट होया है एक चार दो हज़ार चौबीस के बाद में, उन सभी साथियों को अपना यूएन एक्टिवेशन करना भाई। यूएन एक्टिवेशन का क्या प्रोसेस है उसके बारे में भी अभी जानकारी दे देंगे आगे जैसे जैसे वीडियो बढ़ेगी, तो लास्ट लग वीडियो पर बने रहिए। तो भाई इसके अंदर बताया दिया कि जो एक्टिवेशन की डेट है वह एक्सटेंड कर दी भाई पंद्रह बारह दो हज़ार चौबीस लग, यानी कि इससे पहले पहले आपको अपनी जो भाई ये डेट जो वह एक्टिवेशन है यूएन यो कर लेना है। किन किन साथियों ने करना है वो मैंने अभी आपको बता दिया भाई, जिसकी ज्वाइनिंग है एक चार दो हज़ार चौबीस के बाद में हुई है भाई, ठीक है, सिर्फ उन्हीं साथियों को अपना एक्टिवेशन करना भाई, अगर अभी तक नहीं कराया है तो। पंद्रह बारह दो हज़ार चौबीस लग यो करना है, जिसने एक चार दो हज़ार चौबीस से लेके पंद्रह दिसंबर दो हज़ार चौबीस लगे जिसकी ज्वाइनिंग हुई है भाई, तो उनने बीच वाले जितने भी साथी है उनने यो करना है और उन्हीं को जो है बेनिफिट दिया जाओगा। इसके लिए जो भाई भारत सरकार के कर्मचारी भविष्य निधि के द्वारा जो भाई बाईस ग्यारह दो हज़ार चौबीस ने भी एक लेटर जारी किया गया था, इसी के बारे में जो है बताने का काम कराया गया था। इसकी लास्ट डेट तीस नवंबर 2024 रखी गई थी, जिसको अभी बढ़ा दिया गया है। इसके लिए जो भाई यहाँ भी जो साहब लिखा हुआ है, ईपीएफओ कर्मचारी और कंपनियों की राहत की खबर, ELI Scheme का फ़ायदा उठाने के लिए कर्मचारी भविष्य निधि ईपीएफओ ने यूएन एक्टिवेशन करने की डेडलाइन बढ़ा दी, जैसा कि अभी हमने आपको बताया दस दिन और मिल गए हैं। इसके लिए जो है चार दिसंबर 2024 को किया गया है, जो इसका ऐलान कराया गया है, यानी कि सभी कंपनी वाले को बता दिया गया है जितने भी कर्मचारी जो एक चार दो हज़ार चौबीस के बाद में ज्वाइन हुए हैं उनको सभी को ये जो है करवाना ज़रूरी है। क्योंकि जो भारत सरकार ने अभी जो बजट का अनाउंसमेंट कराया था उस टाइम भी आपने देखा होगा कि एक ELI Scheme चलाई है जिसके तहत पैसा दिया जाएगा। तो इसके लिए इन्होंने ELI का लाभ उठाने के लिए जो यूएन है उसको एक्टिवेशन करना ज़रूरी है, जिसके तहत सभी कर्मचारियों को जानकारी अपडेट करें ताकि इस योजना का फ़ायदा समय पर उठाया जा सके। इसके लिए अपने Bank खाते को आधार से जो है लिंक करवाना अनिवार्य है। अभी आपको बता दें भैया ELI जो योजना है ये क्या है। केंद्रीय बजट में रोजगार सृजन को प्रोत्साहित करने के लिए ELI Scheme दी। औपचारिक उद्यमों में भर्ती होने वाले कर्मचारी जो पहली बार नौकरी पाते हैं उन्हें सरकार से एक महीने का वेतन करीब पंद्रह हज़ार रुपये मिलेंगे। यह भारत की राज्य द्वारा संचालित भविष्य निधि पीएफ योजना में उसके योगदान के लिए नियोक्ता और कर्मचारियों को नगद प्रोत्साहन भी देगा। इसके अलावा नियोक्ताओं को पीएफ अंशदान को प्रत्येक अतिरिक्त कर्मचारी को काम पर रखने के लिए दो वर्षों में प्रति माह तीन हज़ार रुपये की प्रतिपूर्ति भी करी जाएगी। यानी कि वह जितनी भी जो प्राइवेट कंपनी है, प्राइवेट संस्थान है और जो सरकारी है भाई, जहाँ पे भी जो भी कर्मचारी लगाया जाएगा उस कर्मचारी को पहले तो पंद्रह हज़ार रुपये दिए जाएंगे, क्योंकि ये जो है जो बेरोजगारी बढ़ रही है उसको जो है रोजगार सृजन में करने के लिए ये प्रोसेस अपनाया है, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा जो कैंडिडेट हैं वो पीएफ से भी जुड़ें और उनको जो है नौकरी भी मिल जाए। नौकरी के साथ साथ में भारत सरकार अगर कोई प्राइवेट कंपनी वाला भी नौकरी देता है तो उसको प्रोत्साहन भी देवेगी तीन हज़ार रुपये भाई।
तो इसीलिए जो है ये ज़्यादा से ज़्यादा Scheme को आगे बढ़ाया जाएगा भारत सरकार के द्वारा, और आपको भी इसका बेनिफिट होगा। आपको पंद्रह हज़ार रुपये भारत सरकार जो आपका पीएफ के अंदर डालने वाली है। अब आप साथियों को बता देते हैं कि अपने यूएन को किस प्रकार से एक्टिवेशन आपको करना है भाई, तभी आप जो है इसका फ़ायदा उठा पाओगे। जिन साथियों ने एक चार दो हज़ार चौबीस के बाद में ज्वाइन कराया है उनको इस प्रकार से गूगल क्रोम के अंदर आना, EPFO लिख देना है। जैसे आप EPFO लिखोगे तो आपके सामने एक यूएन का ऑप्शन दिखाई दे जाएगा, यूएन का ये वाला यूएन के ऊपर जो है आप साथियों को अपना क्लिक करना है। जैसे आपने इसके ऊपर क्लिक किया तो आपके सामने एक नया इंटरफेस Open हो जाएगा इस प्रकार से। तो आपके सामने आपको इसको ओके कर देना है। इस प्रकार से जैसे आप साथी नीचे आओगे तो यहाँ पर आप साथियों को एक ऑप्शन दिखाई दे जाएगा एक्टिवेशन यूएन का। ये जो भाई जिस साथी ने कर लिया है उसको दोबारा करने की ज़रूरत नहीं है भाई। जिसने अभी तक नहीं कराया है और जिसकी ज्वाइनिंग एक चार दो हज़ार चौबीस के बाद में हुई है उन्हीं को करना भाई, ठीक है। अब अलग जिसकी ज्वाइनिंग हो चुकी है और जिसका Number बन चुका है। एक्टिवेट यूएन के ऊपर जैसे आप क्लिक करोगे तो यहाँ पर आप साथियों की जो भी डिटेल है भाई वो मांगेगा, आपका यूएन Number भी मांगा जाओगा। यहाँ पे देख लीजिए आपका यूएन Number मांग लिया है, फिर आप साथियों का आधार Number डालना है, फिर आपका नाम, फिर आपकी डेट ऑफ बर्थ, फिर मोबाइल Number और फिर ये कैप्चर वगैरह डाल के इसको जो है एक्टिवेट कर लेना है, जिससे आपका आधार कार्ड, आपके Bank Account तो सब कुछ इसके अंदर ऐड हो जाएगा। जिससे जब भारत सरकार पैसा डालेगी तो आपके आधार कार्ड को चेक करेगी, उस आधार कार्ड का जो भी यूएन Number होगा, अब जैसे ये यूएन Number आपने डाला है तो ये यूएन Number के अंदर ऑटोमेटिक जो पीएफ का जो पैसा पंद्रह हज़ार रुपये वो डालने का काम कराया जाएगा। तो इस प्रकार का ये प्रोसेस है। पूरे भारत के अंदर जितने भी कर्मचारी लगे हैं उनको ये बेनिफिट होने वाला है। आप साथ लगे यही ताज़ा जानकारी लेके आया था। जल्द ही सारे विभाग के अंदर जो है लेटर भी जो है देखने को मिल जाएंगे ELI Scheme के। आप साथी अलग सबसे पहले इन्फॉर्मेशन ले आए हाँ। आप साथी ने वीडियो देखे आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, जय हरियाणा।